Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे। तो गाइस, मैं हूं आपकी होस्ट हर्षिता शर्मा और मैं आज आपके लिए लेकर आ गई हूं एक और नया वीडियो। तो गाइस, ये वीडियो जो है टीवी शोज़ और उनके एक्टर एक्ट्रेसेस से रिलेटेड है। जी हाँ, आपने ऐसे बहुत सारे शोज़ होंगे देखे होंगे जिनकी बहुत ज़्यादा टीआरपी हो जाती है और फिर उसके थोड़े ही टाइम बाद जो उसके मेन लीड एक्टर या एक्ट्रेसेस होती हैं वो उस शो को छोड़ देते हैं, क्विट कर देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्यों फेम पाने के बाद ये लोग अपने टीवी शोज छोड़ देते हैं, जिनकी वजह से ऑडियंस को भी काफ़ी दुख होता है और वो शो भी एकदम नीचे ही गिर जाता है, क्योंकि ऑडियंस को आदत हो जाती है उन्हीं एक्टर एक्टर एक्ट्रेसेस को देखने की, उनके साथ उनको एक कनेक्शन और बॉन्ड लगता है अपना, और जब वही ये शो छोड़ के चले जाते हैं तो उनको बहुत बुरा लगता है और उनको शो भी अच्छा नहीं लगता है। तो गाइज, आइए जानते हैं कुछ ऐसे एक्टर और एक्ट्रेसेस की कहानी जो फेम पाने के बाद और शो की टीआरपी इतनी ज़्यादा बढ़ाने के बाद उन शो को छोड़कर चले गए थे। तो शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो गाइज। तो गाइज, जो फर्स्ट एक्ट्रेस हैं वो है अवनीत कौर। आपने इनको देखा ही होगा, बहुत सारे म्यूज़िक वीडियोस, TV Shows और बहुत सारी अलग-अलग सोशल मीडिया सभी जगहों पे आपने इनको देखा होगा। तो गाइज, ये अवनीत कौर जो है ये बहुत टाइम से ही टीवी इंडस्ट्री में है और अब ये बहुत जल्द अपना बॉलीवुड डेब्यूट भी करने वाली है। जी हाँ, ये अपना बॉलीवुड डेब्यूट करने वाली है 2022 में, वो भी कंगना रनौत की मूवी के साथ जिसका नाम है टीकू वेड शेरू, और इनके अपोजिट जो एक्टर होंगे वो होंगे नवाजुद्दीन सिद्दीकी। तो गाइज, आप सोच सकते हो जिस मूवी में कंगना और नवाजुद्दीन सिद्दीकी है उनसे ये अपना डेब्यूट कर रही है तो वो मूवी कितनी अच्छी होने वाली है। तो गाइज, अब बात करते हैं कि कौन से शो को इन्होंने किस शो से इनको इतना फेम मिला और इन्होंने फिर उस शो को क्यों छोड़ दिया। तो गाइज, आपने एक शो देखा ही होगा जो सो, जो कि सोनी सब पे आता था जिसका नाम था अलादीन, नाम तो सुना होगा। तो इन ये उस शो में जैस्मीन का रोल करती थी है करती थी, जिसके बाद इनको बहुत अच्छी पॉपुलैरिटी और फेम मिला, लोगों से इनको बहुत प्रेज मिली इनके करेक्टर के लिए, जिस तरह से इन्होंने एक्टिंग करी थी। लेकिन उसमें उस शो को छोड़ दिया था इन्होंने थोड़े बहुत टाइम के बाद, उसमें अच्छे से काम करने के बाद। लेकिन क्यों छोड़ा था उन्होंने इस शो को? तो गाइज, इन्हों इनका जो रीज़न था इस शो को छोड़ने का था वो था इनकी हेल्थ। जी हाँ, इनको शो से पहले हुआ था डेंगू, और डेंगू होने के बाद ये उस शो को उस शो की शूट के लिए चली जाने लग गई थी। इन्होंने शुरू कर दिया था उस शो के लिए शूट और ये पूरी तरह से रिकवर नहीं हो पाई थी। और उसके बाद जब कोविड आया तो इनको अपनी हेल्थ को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होने लगा कि अभी मेरा डेंगू भी रिकवर नहीं हुआ है और कोविड भी आ गया है, इन सब चीज़ों को मैं कैसे हैंडल करूँगी। तो इस वजह से इन्होंने उस शो को क्विट किया था। तो गाइस, देखा, इनका अब किसी भी इंसान के लिए उसकी हेल्थ सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी होती है, तो इन्होंने भी इसीलिए ही उस शो को छोड़ा था।
तो आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट एक्टर की तरफ, जो कि है एरिका। एरिका को आपने दो सीरियल्स में देखा होगा, बहुत सारों में देखा होगा, लेकिन दो सीरियल्स में ये मेन लीड में नजर आई थी और इनके करेक्टर को बहुत ज़्यादा प्यार भी दिया गया था। तो गाइस जो इनका शो था कुछ रंग प्यार के ऐसे भी, उसमें इन्होंने तीन सीजन्स किए थे। जी हाँ, फर्स्ट सीजन में भी यही मेन लीड में थी, सेकंड में भी यही थी और थर्ड में भी यही थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ था जो कि इन्होंने कुछ रंग के प्यार के ऐसा ही सीरियल क्विट कर दिया था। तो गाइस फर्स्ट सीजन इन्होंने पूरा किया था, सेकंड सीजन भी इन्होंने पूरा किया था, लेकिन जो थर्ड सीजन में इनका करेक्टर था सोनाक्षी का, उसको इस सीजन में बहुत ही हेल्पलेस और बहुत ही बेचारा टाइप का दिखाया गया था। तो वो एरिका को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था कि उनके करेक्टर को ऐसा क्यों दिखाया जा रहा है, क्योंकि सीजन वन और टू में उस करेक्टर को बहुत ही अच्छा दिखाया गया था, जो कि अपने सारे काम खुद करती थी, बहुत ही टैलेंटेड थी और हार्ड वर्किंग भी थी। लेकिन सीजन थ्री में ऐसा कुछ भी नहीं था और इन्हें हेल्पलेस दिखाया गया था। तो उनको इस चीज़ से बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, इसलिए उन्होंने कुछ रंग के प्यार, कुछ रंग प्यार के ऐसे भी को क्विट कर दिया था। तो गाइज इनके अभी कोई शो या मूवी अभी ये आ नहीं रही है या अभी ऐसा कुछ कर नहीं रही है। इन्होंने बताया है कि अगर इनको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो ही ये उसमें काम करेंगी, अदरवाइज नहीं करेंगी। और इन्होंने ये भी बताया कि इनके पास बहुत सारे ऑफर्स आ रहे हैं, लेकिन इनको किसी की भी स्टोरी अभी पसंद नहीं आ रही है। और आपने इनको एक और शो में देखा होगा, कसौटी ज़िंदगी की। जी हाँ, कसौटी ज़िंदगी का जो सेकंड पार्ट आया था उसमें ये एक्ट्रेस थी और उस उसमें जो इनका रोल था इन्होंने किया था वो उसके लिए भी इनको बहुत ज़्यादा प्रेज मिली थी। तो आगे बढ़ते हैं गाइज, नेक्स्ट है हिना खान। हिना खान का तो नाम आप सब जानते ही होंगे। जी हाँ, ये वही एक्ट्रेस है जिन्होंने आठ साल तक ये रिश्ता क्या कहलाता है में काम किया था और इनका जो इनका जो रोल था उस सीरियल में उसका नाम था अक्षरा और अक्षरा के नाम से ही ये हर घर में जानी जाती थी। तो आपको भी याद होगा कि ये अक्षरा का रोल करती थी, तो ये बहुत ही काम और इनोसेंट टाइप की लड़की थी अक्षरा, उसका रोल ये प्ले करती थी। और उसमें उसको उस शो को इन्होंने क्यों क्विट किया, आप सब सोच रहे होंगे कि इतना अच्छा शो था, पूरा इनको जितने भी पॉपुलैरिटी मिली है वो सब उसी शो से मिली, और लेकिन फिर भी इन्होंने वो शो क्विट कर दिया, लेकिन ऐसा क्यों? तो गाइज हुआ ये था, उस शो में जनरेशन गैप बहुत ज़्यादा आ गया था और इनको अब एज रोल करने को मिल रहे मिलने वाले थे, तो इनको वो बिल्कुल पसंद नहीं था कि ये किसी इतना एज रोल करें ये, तो इसी वजह से इन्होंने उसे क्विट कर दिया था। और उसके बाद उसमें शिवांगी जोशी और मोहसिन खान के जो पेयर हुआ था उसको बहुत ज़्यादा प्यार मिला था।
तो ऑडियंस को बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा था क्योंकि उनको शिवांगी और मोहसिन की जोड़ी भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी। तो गाइज़ अब बात करते हैं हिना खान के और और भी शोज़ की, जैसे कि आपने इनको बिग बॉस में देखा होगा। अक्षरा का रोल करने के बाद ये डायरेक्ट बिग बॉस में हम सबको नज़र आई थी और बिग बॉस में हम सबको एकदम इनका अलग ही रूप देखने को मिला था, क्योंकि अक्षरा का जो ये रोल प्ले करती थी उसमें ये बहुत भोली और इनोसेंट सी लगती थी और जो बिग बॉस के घर में ये गई थी तब इन्होंने इनका हमें असली पर्सनैलिटी देखने को मिली कि ये अपनी रियल लाइफ में कैसी हैं, इनके ओपिनियंस क्या हैं, ये डिसीजन कैसे लेती हैं। तो गाइज और ऑडियंस को इनका वो बिग बॉस और अक्षरा का रूप दोनों ही बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। और बिग बॉस के बाद ये हमें नज़र आई थी खतरों के खिलाड़ी में, जी हाँ, जिसमें स्टंट्स किए जाते हैं, ये उसमें भी आई थी और इन्होंने वहाँ पर भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया था। इससे पता चलता है कि हिना खान को आप कोई भी रोल दे दो या कोई भी आप उनको काम करने को दो, वो अपने पूरे हार्डवर्क और टैलेंट से उस काम को बहुत अच्छा करती हैं। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है करण सिंह ग्रोवर। आप करण सिंह ग्रोवर को भी जानते ही होंगे गाइस। इन्होंने अपने जो करियर की शुरुआत की थी वो करी थी 2004 से। तो आप देखिए अब चल रहा है 2022 और 2004 से 2022 तक कितना लंबा सफर तय किया इन्होंने टीवी शोज के वर्ल्ड में। तो इनका जो फर्स्ट शो था वो था कितनी मस्त है जिंदगी। तो उसमें तो इनको ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं मिल पाई थी क्योंकि ये एक न्यू कमर थे, न्यू फेस था, तो इतना ज़्यादा किसी को पसंद नहीं आया था क्योंकि लेकिन उसके बाद जब इन, इनका शो आया था कसौटी ज़िंदगी के, तो उसमें आप सबको याद होगा ये सीरियल भी कितना पॉपुलर हुआ था और ये जो इनका रोल था वो भी कितना ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। तो गाइज इनका और अभी जो कसौटी ज़िंदगी के पार्ट टू भी आया था सीज़न, उसमें भी इन्हीं को कास्ट किया गया था और उस शो में इन्होंने इनको डायरेक्टर से तीन लाख रुपए दिए जाते थे पर डे का शूट के लिए। जी हाँ, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने कसौटी ज़िंदगी के सीज़न टू को क्विट कर दिया था और इनके क्विट करने का कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं था, इन्होंने किसी को कुछ बताया नहीं, इन्होंने बस बोला कि मेरे कुछ पर्सनल रीजंस है जिनकी वजह से मैं ये शो अब नहीं करना चाहता हूँ और इसी वजह से उन्होंने इसको क्विट कर दिया था। लेकिन क्विट करने के बाद वो थोड़े टाइम बाद फिर से आए थे उस शो में, लेकिन थोड़े एपिसोड्स करने के बाद वो फिर से क्विट करके चले गए थे। तो अब बात करते हैं इनकी मूवीज़ की। आपने इनको देखा होगा अलोन में और हेट स्टोरी थ्री में, और इन्होंने वेब सीरीज में भी काम किया है जैसे कि बॉस, डेंजरस, कबूल है 2.0 और अब जो इनकी मूवी आने वाली है वो है तीन देव और फिरकी। तो गाइज अभी आपको नई मूवीज में देखने को मिलने वाले हैं, तो जो इनके फैन हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि वो इनको फिर से देख पाएंगे मूवीज में। तो आगे बढ़ते हैं।
अब है रीम शेख। रीम शेख आजकल एक ऐसा नाम है जो टीवी में बहुत ज़्यादा और सोशल मीडिया पे तो और भी ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है। जी हाँ, रीम शेख बहुत ही छोटी एज से टीवी में TV shows में काम करने लग गई थी। जैसा कि आप देख सकते हो कि इन्होंने एज सिक्स से ही TV Shows में काम करना शुरू कर दिया था और जो इनका शो था उसका नाम था नीर भरे तेरे नैना देवी। और आजकल ये काम कर रही हैं कलर्स के एक TV Show पर जिसका नाम है फना इश्क में मर जावा। और इनका थोड़े टाइम पहले एक बहुत पॉपुलर शो था जिसका नाम था तुझसे है राबता, वो इन्होंने क्विट किया था, जिसकी वजह से ऑडियंस को बहुत ज़्यादा दुख हुआ था और इनके फैंस को भी। लेकिन उसकी वजह क्या थी, क्यों इन्होंने क्विट किया था इतनी सारी फेम लेने के बाद, उस शो से इतनी अच्छी ऑडियंस गैदर करने के बाद? तो गाइज इनका रीज़न ये था कि उन्होंने उसमें काम किया और बहुत अच्छा काम किया, इनको एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा मिला वहाँ पर। लेकिन इनको चाहिए था कि इनको और अपॉर्चुनिटीज़ ग्रैब करनी थी, कुछ नया करना था, अलग-अलग चीज़ें ट्राई करनी थी। तो इनका यही रीज़न था। गाइज लाइफ में ग्रोथ करना हर किसी को पसंद होता है, तो इन्हें क्यों नहीं। तो इनका भी यही रीज़न था कि मुझे अपनी लाइफ में और ग्रोथ करनी थी, इसलिए इन्होंने वो शो क्विट किया था। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट जो है वो है रुबीना दिलैक। तो गाइज रुबीना दिलैक तो अब ऐसा नाम हो चुका है इंडिया में जो इसको कौन नहीं जानता। रुबीना दिलैक को सब लोग जानते हैं। आपको बता दें कि इनका फर्स्ट शो जो आया था वो था छोटी बहू, और इसी शो से इन्होंने इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन करी थी जिसने कभी भी नहीं करी, जिस जिसको कभी कोई टक्कर भी नहीं दे पाया, क्योंकि रुबीना का इतना अच्छा रोल किया था उन्होंने, रुबीना ने इतना अच्छा रोल किया था उस शो में। एक इनोसेंट सी वो लड़की होती है और उस उस पे उसके साथ बहुत सारी डिफ़िकल्टीज फेस करनी होती है, उसको अपनी लाइफ में अलग-अलग चैलेंजेस आते हैं। तो उसका रोल रुबीना ने इतने अच्छे से निभाया था कि ऑडियंस को वो बहुत ज़्यादा पसंद आया था और उस शो की टीआरपी भी बहुत हाई गई थी। तो गाइज उसके बाद ये इनको हमने देखा था एक इनके one of the best show में जिसका नाम था शक्ति अस्तित्व के एहसास की, जो कि कलर्स टीवी पर आता था। और इस शो के बाद तो इनको और भी ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली और इसी शो की इसी शो को क्विट करने पर इनकी ऑडियंस जो है बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई थी, बहुत ज़्यादा दुखी हो गई इनसे। लेकिन जब इनकी ऑडियंस को पता चला इन्होंने जो जो शो क्विट किया है वो किया था इन्होंने बिग बॉस के लिए। इनको बिग बॉस से ऑफर आया था और इनको बिग बॉस में जाना था, इसी वजह से इन्होंने शक्ति को क्विट किया था। तो गाइज आपको पता ही होगा जब रुबीना बिग बॉस में आई तो इनका एक हमें अलग ही अवतार देखने को मिला, क्योंकि इनके जो पहले के शोज थे जैसे छोटी बहू और शक्ति, इसमें ये बहुत काम और इनोसेंट लड़की का रोल करती हैं। लेकिन हमें बिग बॉस में इनकी रियल पर्सनैलिटी देखने को मिली थी कि ये अपनी रियल लाइफ में कैसी हैं। तो ऑडियंस को बिग बॉस में रुबीना दिलैक का करेक्टर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था।
और अब आपको रुबीना दिलैक देखने को मिलने वाली है खतरों के खिलाड़ी सीजन 12 में। जी हाँ, अब रुबीना खतरों के खिलाड़ी भी करने वाली है और अब हमें देखने को मिलेगा कि रुबीना कैसे अपने फियर्स को फेस करती है और कैसे अलग अलग स्टंट्स परफॉर्म करती है। और रुबीना के फैंस के लिए एक और बहुत खुशखबरी है कि इनकी एक मूवी भी आ रही है जिसका नाम है अर्ध। तो 2022 में ही ये मूवी रिलीज होने वाली है। रुबीना के फैंस ज़रूर जाके देखना। तो आगे बढ़ते हैं। आगे जो है वो है शबीर आलूवालिया। तो गाइज आपने इनको पहले के भी बहुत सारे सीरियल्स में देखा होगा और अब के भी बहुत सारे सीरियल्स में देखा होगा। शबीर शे शबीर आलूवालिया ने अपने जो करियर की शुरुआत की थी वो की थी 2002 से। वो भी किस शो से आपको पता है? क्योंकि सास भी कभी बहू थी। ये उस टाइम का सबसे पॉपुलर शो था। आप मानोगे इसकी टीआरपी सबसे ज़्यादा हाई थी और उस शो में थे ये। तो गाइज और अब आप देखो, अब इनके जो शोज हैं जैसे कि कुमकुम भाग्य, कुंडली भाग्य और भी बहुत सारे हैं, इनकी टीआरपी भी बहुत ज़्यादा हाई है और इसमें इनका रोल बहुत अलग अलग है। इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से अपने हर करेक्टर को निभाया है। और अभी जो इनका एक शो था जो one of the most popular show था वो था कुमकुम भाग्य। तो कुमकुम भाग्य में कुमकुम भाग्य में काम करने के बाद इन्होंने उसे क्विट किया था आठ साल बाद, जिसकी वजह से इनके फैंस बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे क्योंकि इनका करेक्टर बहुत अच्छा था, उसमें रॉक स्टार टाइप ये थे और ऑडियंस को बहुत ज़्यादा अच्छे लगते थे। लेकिन इन्होंने जब क्विट किया तो बहुत सारी फ़ैन फॉलोइंग उदास हो गई थी कि इन्होंने ऐसा क्यों किया। लेकिन गाइज इनका जो मेन मोटिव था उस शो को क्विट करने का वो ये था कि एक ही शो इंसान कब तक कर सकता है। इनको ये था कि इनको और भी शोज करने हैं ताकि आप इनको और भी प्यार कर सको, आप इनको और भी रोल्स में देख सको। बस यही रीज़न था इनका अलग उस शो को क्विट करने का। और आपने देखा होगा कि अभी ये एक और शो भी कर रहे हैं जो कि जी टीवी पर ही आता है, जिसका नाम है प्यार का पहला नाम राधे मोहन। उसमें भी यही आपको देखने को मिलने मिलेंगे और अभी ये शो चल भी रहा है। अगर आप इनके फैन हो तो आप अभी भी वो शो जाके देख सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट है वो है सौम्या टंडन। सौम्या टंडन को देखकर आपको ऐसा लग रहा होगा कि इनको हमने कहीं तो देखा है और बहुत अच्छे से देखा है कि इन्होंने बहुत अच्छा रोल भी किया है उस TV Show में। तो गाइज इन्होंने जो शो किया है उसका नाम है भाभी जी घर पर है। जी हाँ, भाभी जी घर पर है शो में इन्होंने पाँच साल तक काम किया। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि पाँच साल बाद काम, पाँच साल तक काम करने के बाद इन्होंने उस शो को क्विट कर दिया।
तो गाइज़ हुआ ये, अब पाँच साल तो इन्होंने किया भाभी जी घर पर, लेकिन इनको ये था, अब मैं अगले पाँच साल तक भी यही शो नहीं करना चाहती हूँ, कुछ अलग करना चाहती हूँ, कोई अलग शो करना चाहती हूँ। तो गाइज़ बस यही रीज़न था इनका उस शो को क्विट करने का। और एक और इंटरेस्टिंग बात सौम्या टंडन की ये है, जो मूवी आई थी शाहिद कपूर और करीना कपूर की जब we met, उसमें जो करीना की बहन होती है रूप, उसका रोल भी सौम्या टंडन ने ही किया था। जी हाँ, उसका रोल सौम्या टंडन ने किया था। तो गाइज़ ये थे सभी एक्टर और एक्ट्रेसेस के रीज़न अपने पॉपुलर शोज़ को क्विट करने के। तो गाइज़ सबके अपने पर्सनल रीजंस होते हैं, लेकिन फिर भी ऑडियंस तो ऑडियंस है, ऑडियंस को तो दुख होएगा ही अगर उनके फेवरेट एक्टर या एक्ट्रेस उनको देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन गाइज़ इतना कोई इशू नहीं होता, क्योंकि आपको भी पता है ये एक्टर और एक्ट्रेसेस हैं, तो ये और शोज़ और टीवी कुछ ना कुछ तो करेंगे ही, मूवीज़ करेंगे, सीरीज़ करेंगे और हमें देखने को ज़रूर मिलेंगे ही। तो गाइज़ ये था हमारा आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना।